Hello friends, welcome to gardening with Hitesh. Money plant या pothos एक ऐसा प्लांट है जिसे आप सॉइल में बहुत ही आसानी से कटिंग से ग्रो कर सकते हैं और जितनी ही आसानी से आप इसे सॉइल में कटिंग से ग्रो कर सकते हैं, उतनी ही आसानी से आप इसे पानी में ही ग्रो कर सकते हैं। चाहे आप जो है गार्डनिंग में बिगनर हैं, फिर भी आप इसकी कटिंग जो है आसानी से लगा सकते हैं मिट्टी में और पानी में भी। तो ये एक ये मेरा प्लास्टिक का वेस्ट कंटेनर है, तो मैंने इसमें लगाया था कुछ देर पहले, दो तीन कटिंग लगाई होंगी। तो आप देखिए कितना बुशी हो चुका है। तो आज मैं आपको बताऊंगा कि money plant को आपने जो है पानी में कैसे ग्रो करना है। तो आप वीडियो के एंड तक बने रहें, मैं आपको जो है अपडेट भी इसका दूंगा जब इसमें जो है रूटिंग हो जाएगी पानी में। तो ये देखिए कटिंग आपने लेनी कैसे है, जैसे इसमें आप देख रहे हैं ये इसके सारे नोट्स हैं। तो जब भी आपने कटिंग लेनी है उनमें नोट्स ढेर सारी होनी चाहिए, कम से कम चार से पाँच नोट्स होनी चाहिए। तो वहाँ से आपने इसे इस कटिंग को लेना है। जहाँ से हम कई बार देखते हैं money plant में लंबी लंबी साइड से रूट्स निकलती हैं, उन्हें जो है एरियल रूट्स कहते हैं। ये देखिए, ये देख रहे हैं आप साइड से सारी, ये सारी इसकी एरियल रूट्स हैं। जब हम इस इन रूट्स को, एरियल रूट्स को जहाँ से निकल रही हैं उनको पानी में रखेंगे तो ऑटोमेटिकली ही उनमें जो है रूटिंग स्टार्ट हो जाएगी। तो आप जो है कोई भी कांच का बाउल ले लें या कांच का ग्लास ले लें या कांच की ही बोतल भी ले सकते हैं। मैंने जो है यहाँ पे एक कांच का बाउल लिया हुआ है और नीचे मैंने थोड़े से पेबल्स रखे हुए हैं। इससे जो है ये देखने में भी खूबसूरत लगता है और जो जब हम money plant की कटिंग लगाते हैं और जो है उसमें रूट्स होती हैं तो उनको भी थोड़ी सपोर्ट मिल मिल जाती है। आप जो है इसकी जगह बजरी का भी यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम जो अपने पॉट को पानी से भर देंगे। मेरा पॉट थोड़ा बड़ा है तो इसमें मैंने एक लीटर तक पानी डाला होगा। आप अपने पॉट के अकॉर्डिंग पानी डाल सकते हैं। और हमने जो है इसे डायरेक्ट नहीं डाल देना है ऐसे पत्ते समेत। जहाँ इसकी नोट्स हैं, ये देखिए एक नोट यहाँ है, एक ऊपर है, कम से कम दो नोट्स के लीव्स हमने जो है कट कर देने हैं। जितनी जो स्टेम है पानी में जाएगी उसके साथ लीव्स नहीं जाने चाहिए, नहीं तो आपकी कटिंग गल जाएगी, ख़राब हो जाएगी। ठीक है, जहाँ ये देखिए यहाँ भी नोड एरिया है, यहाँ से भी एरियल रूट निकल रही है, ठीक है ना। तो एक ये ऊपर से निकल रही है, तो इन दोनों को ही हमने, इन नोट्स को ही हमने पानी में रखना है। ये देखिए पानी में रख दिया।
तो इनके साथ लीव्स नहीं जानी चाहिए, नहीं तो लीव्स गलेगी तो हमारी कटिंग जो है स्टेम में भी जो है सड़न पैदा हो जाएगी। तो ऐसे ही सेम वे में हमने दूसरी कटिंग भी अपनी पानी में रख देनी है। सिंपल प्रोसेस है। बस आपने इस बात का ध्यान रखना है कि जो हमारी नोट्स हैं वही पानी में जाएं। ये देखिए मेरी दोनों कटिंग की दो दो नोट्स जो हैं पानी में हैं और लीव्स देखिए आप, लीव्स पानी को टच नहीं कर रहे हैं, लीव्स पानी से ऊपर हैं। बस इसी बात का ध्यान रखना है और कुछ नहीं आपने करना है, ठीक है। तो अब इसे मैं रख देता हूँ और अब मैं आपको इसका जो है अपडेटेड वीडियो शेयर कर रहा हूँ। देखिए अब जो है रूटिंग इसमें स्टार्ट हो गई है, तो मैं आपको निकाल के दिखाता हूँ कि इसमें कैसी रूट्स डेवलप हुई हैं। ये देखिए कितनी बड़ी एक रूट इसमें आई है, देखिए बिल्कुल वाइट है ये जो आप देख रहे हैं, यही इसकी रूट है और ये नोड एरिया से ही निकली है। और दूसरी वाली कटिंग देखिए, इसकी थोड़ी अभी इतनी बड़ी नहीं हुई है रूट, इस बार इसमें जो है दो रूट्स निकली हैं। देखिए दोनों नोड एरिया में दो रूट्स इसमें निकल गई हैं। रूटिंग तो इसमें जो है तीसरे दिन स्टार्ट हो गई थी, लेकिन बहुत बारीक बारीक थी, तो मैंने तो आपको अपडेटेड वीडियो पूरी दिखानी थी। तो ये सेवन डेज़ का अपडेट है, सात दिन बाद मैं दिखा, दिखा रहा हूँ आपको। सात दिन में देखिए रूट्स इसमें कितनी अच्छे से डेवलप हुई है। और जो है सात दिन में मैंने इसका पानी दो बार चेंज किया है। पानी आपने दो से तीन बार हफ्ते में ज़रूर चेंज करना है, नहीं तो इसमें जो है चिकनाहट सी पैदा हो जाती है, जिससे हमारी कटिंग भी गलने के चांसेस ज़्यादा हो जाते हैं। और मैंने इसे इंडोर ही रखा है, पर ऐसी जगह रखा था जहाँ इसे ब्राइट लाइट मिले। धूप मैंने इसे बिल्कुल भी नहीं दिखाई, बस इसे जो है ब्राइट लाइट मिलती थी। तो अगर आपको मेरी ये शेयरिंग अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। Happy gardening friends.